नमस्कार मित्रों, जीएसटीएन के ओर से मैं आप सभी का इस वेबिनार में स्वागत करता हूँ। मेरा नाम है संजय कुमार शर्मा और मैं जीएसटीएन की ट्रेनिंग टीम में सीनियर मैनेजर के पद पर कार्य कर रहा हूँ। पिछले डेढ़ वर्ष से मैं आउटरीच और कैपेसिटी बिल्डिंग एक्टिविटीज़ में आपके सामने कुछ वेबिनार्स भी लाया हूँ। आज हम चर्चा करेंगे अगर किसी टैक्स पेयर की e way bill application generation facility portal पे ब्लॉक हो जाती है, उस स्थिति में वो टैक्स पेयर क्या कर सकता है। उससे पहले हम ये चर्चा करेंगे कि किन स्थितियों में उसकी ये जनरेशन फैसिलिटी ब्लॉक की जा सकती है या की जाएगी। अगर उसके बाद वो कोई एप्लीकेशन फाइल करना चाहते हैं तो उसका तरीका क्या होगा, और एप्लीकेशन फाइल करने के बाद टैक्स का टैक्स अधिकारी उस पर किस तरह से कार्रवाई करेंगे, और उसके बाद जो भी उसमें ऑर्डर इशू किया जाएगा उसके बाद टैक्स पेयर किस तरह से अपनी e way bill generation facility को रिस्टोर कर सकता है या अनब्लॉक कर सकता है। तो आइए चर्चा शुरू करते हैं। आप सभी को पता होगा कि कोविड के शुरुआत से शुरू होने से पहले जो नॉर्मल टैक्स पेयर थे, यानी कि वो टैक्स पेयर्स जो GSTR 1 और GSTR-3 भी फाइल करते थे, अगर वो दो महीने की रिटर्न्स फाइल नहीं करते थे, यानी कि अगर उन्होंने दो महीने की GSTR-3B return file नहीं की थी, तो उनकी e way bill generation facility block कर दी जाती थी। अब फर्क ये आ गया है कि 1 दिसंबर 2020 से सब तरह के टैक्स पेयर्स, चाहे वो नॉर्मल टैक्स पेयर्स हैं जो GSTR 1 और 3 भी फाइल करते हैं, या वो टैक्स पेयर्स हैं जो कंपोजिशन स्कीम के तहत रिटर्न्स फाइल करते हैं और क्वार्टरली बेसिस पे अपना CMP zero eight statement file करते हैं, दोनों ही तरह के टैक्स पेयर्स के लिए ये एक तरह से एक ये कंडीशन लगा दी गई है कि अगर वो दो टैक्स पीरियड की कॉन्सिक्यूटिव टैक्स रिटर्न्स फाइल नहीं करेंगे, यानी कि दो महीने की GSTR-3B रिटर्न अगर फाइल नहीं की होगी या दो quarters की CMP zero eight statement नहीं फाइल किया जाएगा, उस स्थिति में उनका e way bill generation facility generation facility block कर दी जाएगी। आज की तारीख में यह स्थिति यह है कि जिन्होंने अक्टूबर महीने तक की GSTR-3B फाइल नहीं की है, दो महीने या उससे ज्यादा की, या जिन्होंने जुलाई सितंबर क्वार्टर तक के दो quarters के की रिटर्न्स फाइल नहीं की हैं, दोनों ही केसेस में 1 अक्टूबर से e way bill generation facility block कर दी गई है।
ऐसी स्थिति में पहले भी प्रावधान था कि टैक्स पेयर एक एप्लीकेशन फाइल कर सकते थे ज्यूरिसडिक्शनल टैक्स ऑफिसर के सामने, और उसका जो फॉर्मेट था वो भी स्टैंडर्ड था, GST e-way bill 05 कहते हैं उसको। बट फर्क सिर्फ ये है कि 27 नवंबर से तक वो सिर्फ हार्ड कॉपी में या फिजिकली जाकर के सबमिट करने की जरूरत थी, इसके लिए ऑनलाइन फैसिलिटी अवेलेबल नहीं थी। GST portal ने 28 नवंबर 2020 से इसकी एक ऑनलाइन फैसिलिटी अब लोगों को मुहैया करा दी है। अब आपको किसी टैक्स पेयर के टैक्स ऑफिसर के सामने जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। और अब आपको ऑफलाइन फाइल करने की जो पहले जो रिक्वायरमेंट थी वो अब खत्म कर दी गई है। तो इसका तरीका देख लेते हैं कि अगर अगर आपकी e-way bill generation facility block हो गई है, और ये आप भी आपको सभी को पता होगा कि अगर वो जनरेशन फैसिलिटी ब्लॉक होती है तो चाहे आप सप्लायर हो, सप्लायर के तौर पे जनरेट करने की कोशिश करें, या रेसिपिएंट के तौर पे जनरेट करने की कोशिश करें, या आपके बिहाफ पर कोई Transporter इसको जनरेट करने की कोशिश करेगा, तीनों ही स्थितियों में वो जनरेट नहीं कर पाएगा। तो अगर अगर आपकी ये जनरेशन फैसिलिटी ब्लॉक हो गई है तो आप क्या कर सकते हैं? ऑनलाइन एप्लीकेशन फाइल करने के लिए आप पहले लॉग इन करेंगे, उसके बाद सर्विसेज पे जाएंगे, फिर यूजर सर्विसेज चूज करेंगे और उसके बाद माई एप्लीकेशंस टैब चूज करेंगे। जब आप ये चूज करते हैं तो उसके सामने सारे ऑप्शंस खुल जाते हैं कि किस किस तरह की एप्लीकेशन आप लगा सकते हैं। उसमें आप application for unblocking of e-way bill choose करके और न्यू एप्लीकेशन पे क्लिक करेंगे। इसके स्क्रीनशॉट्स भी मैं आपको दिखाऊंगा ताकि आपको ताकि आपको समझने में सहूलियत हो। उसके बाद आप अपनी application online e-way bill zero five form में पोर्टल पे अपलोड कर सकते हैं। इसी के साथ आपको ये भी सहूलियत है कि आप चार डॉक्यूमेंट्स जिनका साइज वन एमबी के बराबर हो सकता है ईच अकेले डॉक्यूमेंट का, वो भी आप साथ में अपलोड कर सकते हैं। आइए देख लेते हैं इसके बाद क्या हो सकता है। अगर आपने एप्लीकेशन फाइल की है तो टैक्स ऑफिसर या तो उस पर सीधा ही ऑर्डर पास कर सकता है, एक तरीका तो ये है। दूसरा ये है कि अगर उसके मन में कोई शंका है या वो कोई सवाल पूछना चाहता है तो वो आपको एक पर्सनल हियरिंग का नोटिस भी दे सकता है या नोटिस भी दे सकता है। अगर वो नोटिस देता है तो आप उसका जवाब भी ऑनलाइन ही सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स के साथ पोर्टल पे दे सकते हैं। इसके बाद टैक्स ऑफिसर एक ऑर्डर पारित करता है जिसको E-Way Bill जीरो सिक्स के फॉर्मेट में इशू किया जाता है। इस इस ऑर्डर में या तो वो आपकी एप्लीकेशन को रद्द कर देगा, निरस्त कर देगा, या उसको एक्सेप्ट कर लेगा। अगर उसने आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट कर दी तो फिर आपका जो E-Way Bill जनरेशन की फैसिलिटी है वो ब्लॉक ही रहेगी। मतलब आपको आपका, आपको फिर दोबारा कुछ ना दूसरा तरीका अपनाना पड़ेगा जो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। अगर टैक्स ऑफिसर ने आपकी एप्लीकेशन एक्सेप्ट कर ली तो टैक्स ऑफिसर के पास तीन एक ऑप्शन है कि वो आपको जनरेशन की फैसिलिटी रिस्टोर कर देगा और उसके लिए ड्यूरेशन भी स्पेसिफाई कर दिया जाता है ऑर्डर में, जो हो सकता है या तो तीस दिन या साठ दिन या नब्बे दिन। अगर आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाती है तो आपके पास क्या रास्ता है? उसका एक ही रास्ता है कि आपकी जो पेंडिंग रिटर्न्स हैं वो आप फाइल कर दें ताकि आपकी जो पेंडेंसी है वो दो महीने से कम हो जाए। उस केस में ऑटोमेटिकली आपकी जो E-Way Bill जनरेशन फैसिलिटी है वो रिस्टोर हो जाती है और आप अगले दिन से E-Way Bill जनरेट कर सकते हैं। अगर आपको उसी दिन जिस दिन आपने रिटर्न फाइल की है E-Way Bill जनरेट करना है तो उसका क्या तरीका है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। इसमें एक, एक और जरूरी बात वो ये है कि जब भी कोई नोटिस या ऑर्डर टैक्स ऑफिसर के द्वारा इशू किया जाता है तो उसका इंटीमेशन आपको आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे और आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर भी दिया जाता है। वो सिर्फ इंटीमेशन होता है। उसके बाद आपको पोर्टल पे लॉगिन करके आ, उसका तरीका कैसे है वो मैं बताऊंगा आपको। Services, user services, view additional notices orders option में जाकर के आप नोटिस देख सकते हैं, उसका जवाब दे सकते हैं, आप ऑर्डर भी देख सकते हैं। इस सारी प्रक्रिया के बारे में काफी डिटेल्ड फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चंस और यूजर मैनुअल हमारे पोर्टल पे उपलब्ध है, E-Way Bill portal पे उपलब्ध है, जिसकी सहायता आप ले सकते हैं अगर आपको कोई ऐसी जरूरत आए। तो आइए देख लेते हैं कि अगर आपको एप्लीकेशन ऑनलाइन तौर पे फाइल करनी है तो कैसे करना है। आपने लॉगिन किया, आपने सर्विसेज चूज किया, उसके बाद आपने यूजर सर्विसेज चूज किया, उसके बाद माई एप्लीकेशंस पे गए, उसके बाद जब आप माई एप्लीकेशंस पे क्लिक करते हैं तो ये सारे ऑप्शन खुल जाते हैं, जिसमें सबसे नीचे आप देख सकते हैं application for unblocking of e way bill, ये आपको चूज करना है और उसके बाद आपको न्यू एप्लीकेशन चूज करना है। जब आप न्यू एप्लीकेशन चूज करते हैं तो ये आपके सामने पेज खुल जाएगा, जिसमें आपके पास ऑप्शन होगा कि आप इसमें से रीजन सेलेक्ट करके और एप्लीकेशन फाइल कर पाएंगे।
तो इसमें क्या-क्या रीजन हो सकता है वो देख लेते हैं। यहाँ पे तो आपको स्क्रीनशॉट में दिखा रहे हैं, बट मैं आपको अगले पेज पे दिखा देता हूँ क्या-क्या रीजंस आप उसमें चूज कर सकते हैं। अगर आपको कोई आर्थिक परेशानी ऐसी है जी जिसकी वजह से अगर आपका e way bill generation facility restore नहीं हुई तो आपको काफी आर्थिक नुकसान हो जाएगा, एक, एक कारण ये हो सकता है। या किसी अपीलेट अथॉरिटी या कोर्ट ने आपकी e way bill generation facility restore करने का आदेश दिया हो, या आप एक पर्टिकुलर तारीख तक अपनी रिटर्न फाइल करने के लिए आश्वासन दे रहे हैं, ये भी एक कारण हो सकता है। अगर सामान इस तरह का है कि वो पेरिशेबल है, मतलब खराब हो सकता है, शेल्फ लाइफ ज्यादा नहीं है और उसकी कीमत खत्म हो जाती है अगर वो ट्रांसपोर्ट नहीं किया गया, वो वो भी कारण आप दे सकते हैं। या कोई सप्लाई इस तरह की है जो बहुत ही क्रिटिकल है या डिफेंस प्रोडक्शन से रिलेटेड है, वो भी कारण आप चूज कर सकते हैं। इसके अलावा अन्य कारण का टैब भी आप चूज कर सकते हैं। अगर आप अन्य कारण अदर्स अदर रीजंस अगर आप चूज करते हैं तो आपके सामने इस तरह से एक बॉक्स भी खुल जाता है जिसमें आपको वो कारण लिखना पड़ता है। तो उसमें आप वो संक्षिप्त में वो कारण लिख करके तब उसके बाद में भी एप्लीकेशन फाइल कर सकते हैं। तो एक बार आपने ये सारा का सारा फॉर्म फिल कर लिया तो उसके बाद आप उसको सबमिट में जाते हैं और उसके बाद आपको ये वार्निंग दिखाई देती है। उसके बाद अगर आप डीएससी से फाइल करना चाह रहे हैं या ईवीसी से फाइल करना चाह रहे हैं, वो ऑप्शन आप चूज कर सकते हैं। अगर आप ईवीसी से फाइल करेंगे तो आपके पास ओटीपी आएगा जिसके द्वारा आपको तरी, तरीका मालूम है, इस तरह से आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाती है और उसका एक सक्सेस का मैसेज आपके सामने इस तरह से आ जाता है। इसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं यहाँ पर जाकर के। ये आपका एक्नॉलेजमेंट है जो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं फाइलिंग के बाद। अब इसके बाद अगर मानिए कि टैक्स ऑफिसर ने आपको नोटिस इशू कर दिया है तो उसके बाद आपको इंटीमेशन मिलेगा या तो एसएमएस के द्वारा या और ईमेल के द्वारा, दोनों माध्यम से आपको मिलेगा। तब आपको क्या करना है, आपको सर्विसेज में लॉगिन करने के बाद दोबारा सर्विसेज में जाना है, यूजर सर्विसेज में जाना है और उसके बाद view additional notices and orders choose करना है। वो चूज करने के बाद आपको उस, उस टेबल में जो भी ऑर्डर या नोटिस अभी तक इशू हुए हैं वो आपको इस टेबल, इस प्रकार की टेबल में दिखेंगे। यहाँ पर आपको व्यू चूज करना है। जब आप व्यू चूज करते हैं तो आपके सामने ये पेज खुल जाता है, जहां पे अगर आप बाएं हाथ पे देखेंगे तो आपको दिख जाएगा कि इसमें आपके पास सारे ऑप्शन है, एप्लीकेशंस, नोटिसेस, रिप्लाईज, ऑर्डर्स। तो अभी एप्लीकेशन खुली हुई है जो आपने फाइल की थी। आप चाहें तो अपनी एप्लीकेशन यहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं।
इस तरह से इसका पीडीएफ फॉर्मेट दिखता है और वो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आप नोटिस चूज करते हैं तो वहां पर आपको नोटिस दिख जाएगा, और अगर आप नोटिस देखना चाहते हैं तो आपको ये सेलेक्ट करना है और आपको ये नोटिस फॉर पर्सनल हियरिंग का फॉर्मेट जो टैक्स ऑफिसर ने इशू किया है उसी फॉर्मेट में दिख रहा है, जिसमें आपको तारीख या जो भी चीज मांगी गई है वो भी आपको दिख जाएगी। अब इसके बाद आप इसका ऑनलाइन जवाब दे सकते हैं, तो आप इसमें रिप्लाई चूज करेंगे और रिप्लाई चूज करने के बाद इसमें आप रिप्लाई भरेंगे। जैसे इसमें इन्होंने लिखा है फाइनेंशियल स्टेटमेंट इज अटैच्ड, और इसमें आप अटैचमेंट भी कर सकते हैं। तो इसमें भी आप चार सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स एक एमबी साइज का अटैच कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप इसको उसी माध्यम से फाइल करेंगे ईवीसी या डीएससी के द्वारा, और ये हम देख चुके हैं। उसके बाद आपको सक्सेस मैसेज मिलेगा कि आपका रिप्लाई सक्सेसफुली फाइल हो गया है। तो अब अगला आगे देख लेते हैं आगे क्या होता है। आपने रिप्लाई फाइल कर दिया, अब आपकी टेबल में आपको दोनों चीजें दिख रही हैं, आपकी एप्लीकेशन, आपका पर्सनल हियरिंग का नोटिस, ये दोनों आपको दिख रहे हैं। इसकी इसी तरह से आप अपना ऑर्डर भी देख पाएंगे। अगर ऑर्डर आपके फेवर में है तो आप इमीडिएटली उसके बाद अपना E-Way Bill जनरेट कर पाएंगे। अब देख लेते हैं कि अगर आपका E-Way Bill जनरेशन फैसिलिटी या तो टैक्स अधिकारी द्वारा रिस्टोर कर दी गई है या रिस्टोर नहीं कर जाने किए जाने की स्थिति में आपने अपनी रिटर्न फाइल कर दी है, तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था उस केस में अगले दिन से आपकी E-Way Bill जनरेशन फैसिलिटी शुरू हो जाती है। लेकिन अगर आप उसी दिन अपना E-Way Bill जनरेट करना चाहते हैं तो आप E-Way Bill portal पे जाकर के कर सकते हैं। ये मैं आपको अतिरिक्त जानकारी दे रहा हूं कि आप E-Way Bill portal पे जाएं और वहां पर बिना लॉगिन के ही अपडेट ब्लॉक स्टेटस आप सर्च के नीचे देख सकते हैं। यहाँ पर यहाँ पे सेलेक्ट कर, इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर अपने GSTIN डालेंगे और ये कैप्चा डालेंगे और गो पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपका स्टेटस जो है वो यहाँ पर दिख जाता है कि आपका GSTIN स्टेटस एक्टिव है और आपका ब्लॉक स्टेटस यहाँ पर अनब्लॉक दिख रहा है, नॉट ब्लॉक दिख रहा है, बट वो हम मान के चल रहे हैं कि ब्लॉक्ड है आपका। अब ये देखिए यहाँ पर ये मैसेज आया हुआ है कि this has not he has this particular GSTIN has not filed the return for two successive months. और अगर आप इसको अपडेट करना चाहते हैं तो इसके नीचे जो ब्लू टैब में दिख रहा है update unblock status from GST common portal, इस पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ये GST portal से इंफॉर्मेशन फेच करेगा और आपका स्टेटस E-Way Bill portal पे अपडेट कर देगा, ताकि आप तुरंत ही E-Way Bill जनरेट।